हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। drishti ias की टेस्ट सीरीज कर रहे हैं हम लोग UPPCS prelim 2023 के लिए। ये टेस्ट नंबर 4 रहेगा, ठीक है, टेस्ट नंबर 4 रहेगा। इसमें आपको क्वेश्चंस मिलेंगे ज्योग्राफी के और करंट अफेयर्स के। इससे पहले जो 3 टेस्ट किए हम लोगों ने वो प्लेलिस्ट पे पड़े हुए हैं, आप लोग वहाँ से देख लेना। मैं डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की यहाँ पे लिंक भी ऐड कर दूंगा, तो आप वहाँ से भी जा सकते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न यहाँ पे पूछा है, हाल ही में भारत ओमान संयुक्त सैन्य अभ्यास अल नजा, एक्सरसाइज का नाम है अल नजा, ठीक है। पहली बात यहाँ से हम लोग को पता चल रही है, ये भारत और ओमान के बीच एक संयुक्त यानी ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कहाँ पे किया गया, आयोजन कहाँ पे हुआ है। तो आयोजन राजस्थान में हुआ है, बीकानेर में, बीकानेर। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, इनको देखिए, रिवाइज कीजिए जल्दी से, ये मैचिंग वैचिंग में काम आता है। मित्र शक्ति, देखिए सारी जो एक्सरसाइज है उसमें इंडिया तो कॉमन है, बाकी जो दूसरी पार्टिसिपेटिंग कंट्री है उसको मैं यहाँ पे शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ। मित्र शक्ति इंडिया और ये श्रीलंका, ठीक है, श्रीलंका और इंडिया के बीच में होती है मित्र शक्ति। मैत्री, मित्र और मैत्री में कंफ्यूजन नहीं होना है। मैत्री शक्ति होती है थाईलैंड के साथ, यहाँ पे मैं थाईलैंड लिख दे रहा हूँ, थाईलैंड। युद्ध अभ्यास बहुत इंपॉर्टेंट है, ये यूएसए के साथ होती है। नोमेडिक, नोमेडिक बताइए, नोमेडिक ये मंगोलिया के साथ होती है, इंडिया और मंगोलिया। गरुड़ शक्ति ये इंडोनेशिया के साथ होती है। और सिर्फ शक्ति एक्सरसाइज, शक्ति एक्सरसाइज ये फ्रांस के साथ होती है, इंडिया और फ्रांस। धर्म गार्जियन ये जापान, ये सब आप लोग पढ़ के रखें। सूर्य किरण ये होती है नेपाल के साथ। और हैंड एंड हैंड इजी है, ये चाइना के साथ एक्सरसाइज है इंडिया की। और कॉर्पेट जो है, कॉर्पेट ये थाईलैंड के साथ होती है, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज थी। यहाँ पे जो आपने युद्ध अभ्यास देखा यूएसए के साथ, यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज होती है यूएसए के साथ, वज्र प्रहार, ठीक है, वज्र प्रहार। चलिए हो जाएगा, कीजिए फिर दूसरा कीजिए। दूसरा यहाँ पे प्रश्न पूछा है, उत्तर प्रदेश सरकार की प्रवीण योजना जो है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। सरकारी स्कूलों में जो छात्र यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, इन छात्रों के लिए इस योजना को डिजाइन किया गया है। पहली बात है, इस योजना का पर्पज है वोकेशनल ट्रेनिंग। इन सभी छात्रों को, इन सभी छात्रों को वोकेशनल ट्रेनिंग प्रदान कराना है, व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रदान कराना है। वोकेशनल ट्रेनिंग समझते हैं ना? वोकेशनल ट्रेनिंग का मतलब है कि मान लीजिए कक्षा 11-12 के बाद कोई छात्र अपनी स्टडी को कंटिन्यू नहीं कर पा रहा है, तो कम से कम उसको इतना जरूर सिखा दें इस वोकेशनल ट्रेनिंग में कि वो अपनी रोजी रोटी कमा सके। बी ऑप्शन में देखिए क्या लिखा है, सरकारी स्कूल, सरकारी स्कूलों के जो छात्र हैं इनको व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रदान कराना है, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पे ठीक है। चलिए तीसरा कीजिए, निम्नलिखित में से कौन सी कृष्णा नदी की प्रमुख सहायक नदी नहीं है? कृष्णा नदी की जो सहायक नदियां हैं उसमें कोयना है, भीमा है और तुंगभद्रा है, लेकिन मंजरा नहीं है।
मंजरा किस नदी की सहायक नदी है? ये गोदावरी की है, ठीक है, गोदावरी है। करंट अफेयर्स पीडीएफ में मैंने सब कुछ आपको कवर करा है। जो भी रिवर से संबंधित करंट अफेयर्स से रिलेटेड क्वेश्चन रहता था उसमें मैंने सहायक नदियाँ भी आपको मेंशन करके दिया था। गोदावरी नदी की और जो सहायक नदियाँ हैं उसमें पेनगंगा आती है, इंद्रावती आती है, प्राणहिता आती है, मंजरा आती है, ठीक है। इसलिए ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है जो कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है। ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि दक्षिण गंगा किस नदी को बोला जाता है, तो ध्यान रखना दक्षिण गंगा अगर लिखा रहे, शब्दों पर ध्यान देना, दक्षिण गंगा अगर लिखा रहे तो गोदावरी आंसर हो जाता है, और दक्षिण की गंगा अगर लिखा है, की शब्द लिखा है, तो फिर यहाँ पे आंसर कावेरी हो जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखना। चलिए चौथा क्वेश्चन कीजिए। पैंगोंग त्सो जो झील है, पीडीएफ याद आ रही है करंट अफेयर्स की, सब कुछ आपको प्रोवाइडेड है। इसकी लोकेशन के बारे में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, ये ट्रांजिशन जोन में है इंडिया प्लस चाइना के, ठीक है, यानी लद्दाख में है, इंडिया में लद्दाख में है, और बाकी जो हिस्सा है वो चाइना में लाई करता है। इंडिया में वन बाई थर्ड इसका हिस्सा लाई करता है और चाइना में इसका ज़्यादा भाग लाई करता है, दो बटे तीन, यानी पचहत्तर परसेंट जो हिस्सा है वो चाइना में लाई करता है और पच्चीस परसेंट हिस्सा ये इंडिया में लाई करता है। तो यहाँ पे पहली बात गलत होगी, सिक्किम में स्थित नहीं है, ये लद्दाख में है, ठीक है, लद्दाख में है, पहला गलत हो गया। झील का एक तिहाई हिस्सा चाइना में और दो तिहाई हिस्सा भारत में, यहाँ पे उल्टा लिख दिया, चाइना में दो बटे तीन हिस्सा है और भारत में एक बटे तीन हिस्सा है, ठीक। मैं यहाँ पे इमेज इंसर्ट कर दे रहा हूँ तो आप लोग देख लेना। और इस झील के बारे में एक बात और याद रखें, रंग परिवर्तन के लिए इस झील को जाना जाता है। इसका जो पानी है कलर चेंज होता रहता है, कभी रेड हो जाता है, कभी ग्रीन हो जाता है, कभी नीला हो जाता है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए, ऐसे सेपरेटली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस झील को रंग परिवर्तन के लिए जाना जाता है, तो पैंगोंग त्सो झील लगा देना, लद्दाख वाली, ठीक। तो यहाँ पे तो दोनों बातें गलत हो गई और सही बताना था, तो डी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट कीजिए। यहाँ पे पांचवें में क्या है, यहाँ पे बताना है कपास यानी कॉटन, कॉटन के प्रोडक्शन में उत्पादन के आधार पर उन्हें अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें। सबसे ज़्यादा कपास कहाँ पे हो रहा है? कन्फ्यूजन रहेगा महाराष्ट्र में और गुजरात में, तो ध्यान रखना है चूँकि महाराष्ट्र में काली मिट्टी का डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा है और काली मिट्टी में कपास ज़्यादा होता है, तो लगता है कि महाराष्ट्र पहले स्थान पर होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पहला स्थान प्रोडक्शन में है गुजरात का, ठीक है, ये ध्यान रखना। दूसरा नंबर आता है फिर यहाँ पे महाराष्ट्र का। और गुजरात के बारे में तो एक क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि भारत का कौन सा स्टेट टेक्सटाइल स्टेट के रूप में जाना जाता है, तो गुजरात लगा देना। गुजरात कपड़ा उद्योग का केंद्रीय राज्य है, सेंट्रल स्टेट है, ठीक है।
तो यहाँ पे पहली स्थिति गुजरात की हो गई, दूसरी स्थिति महाराष्ट्र की हो गई और तीसरी स्थिति है आंध्र प्रदेश की। यहाँ पे तीसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है और सबसे लास्ट में हो जाएगा राजस्थान। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है? सबसे पहले दूसरा हो जाएगा, फिर पहला, यानी बी ऑप्शन यहाँ पे सही है। ठीक है, तो यहाँ पे महाराष्ट्र और गुजरात के अलावा इन दोनों को भी आपको याद रखना है। पहली स्थिति सब जान रहे हैं, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है, कोई नया क्वेश्चन थोड़ी ना है। सबसे ज़्यादा गुजरात में, फिर महाराष्ट्र में, ये लगभग सभी लोगों को आता है इतना फैक्ट। आपकी परीक्षा महाराष्ट्र के बाद की स्थिति है, महाराष्ट्र के बाद सबसे ज़्यादा कहाँ पे प्रोडक्शन हो रहा है? आंध्र प्रदेश। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश याद रखना है और सबसे लास्ट में राजस्थान। चलिए सिक्स क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्या है, एक बुक का नाम दिया है journey of a nation 75 years of Indian economy. Journey of a nation 75 years of Indian economy नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क करके चलना। इसके लेखक जो है वो है संजय बारू, बी ऑप्शन। सातवां देखिए global investor summit, super important, mark करके चलिए। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट ये तो हो चुकी है ना, फरवरी मंथ में हो चुकी है, 10 से 12 फरवरी। ये आपको बिल्कुल एग्जैक्ट फिगर याद रखना है, दस ग्यारह बारह, दस ग्यारह बारह फरवरी 2023, investor summit Uttar Pradesh, D option सही है। उत्तर प्रदेश की इकोनॉमी जो है वो कितना करने का टारगेट है? 1 ट्रिलियन डॉलर। और अगर इंडिया लेवल की बात करें तो इंडिया की इकोनॉमी को कितना करने का टारगेट है? 5 ट्रिलियन डॉलर। कितने फैक्ट यहाँ पे सीखे आपने? 10 11 12 फरवरी 2023 को आयोजन हुआ। उत्तर प्रदेश की इकोनॉमी 1 ट्रिलियन डॉलर करना है, इंडिया की इकोनॉमी 5 ट्रिलियन डॉलर करना है। और इसमें तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट है लखनऊ। आयोजन कहाँ पे किया गया? लखनऊ में किया गया। Global investor summit Uttar Pradesh, Lucknow में आयोजन। ठीक है, तो ये भी ध्यान रखना है। यहाँ पे जो 1 ट्रिलियन डॉलर करने का टारगेट है उत्तर प्रदेश की इकोनॉमी, उत्तर प्रदेश सरकार ने एक कंसल्टेंट को भी नियुक्त किया है, उसका नाम क्या है? डेलॉइट इंडिया। ये हम लोग पढ़ते रहते हैं, डेलॉइट इंडिया एक कंपनी का नाम है। इस कंपनी को सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है ताकि उत्तर प्रदेश की जो इकोनॉमी है 1 ट्रिलियन डॉलर अचीव हो सके। आठवां है यहाँ पे, रोम किस नदी के तट पर स्थित है? ये रोम क्या है? ये रोम कैपिटल है, राजधानी है। किस कंट्री की है? इटली की है। रोम सिचुएटेड है टाइबर रिवर बैंक पर। बी ऑप्शन यहाँ पे सही है, टाइबर। यहाँ पे इमेज लगा दे रहा हूँ तो देख लेना। अब यहाँ पे इटली की बात हुई है तो जल्दी से बताइए, इटली का मैप हम लोग यहाँ पे रफ हैंड से अगर बनाए तो इस तरीके से कुछ बनता है ना। ये इटली है, ठीक है, ये इटली है। ये सागर, मैं यहाँ पे आपसे सागर पूछना चाह रहा हूँ। इटली जो है वो तीन सागरों से घिरा हुआ है। वेस्ट में अलग सागर है, ईस्ट में अलग सागर है और यहाँ पे साउथ में अलग सागर है।
चूँकि ये छोटे छोटे सागर हैं और ये भाग किसके हैं? ये भाग है मेडिटेरियन सी के, भूमध्य सागर के ये छोटे छोटे से हिस्से हैं। इस सागर का नाम जो वेस्ट में स्थित है, इटली के वेस्ट में स्थित है, इसका नाम है ट्रेहनियन सी, ठीक है। और ईस्ट साइड में जो सागर है इसका नाम है एड्रियाटिक सी, ये पढ़ते रहते हो एड्रियाटिक सी। और साउथ में जो स्थित है, नीचे की तरफ जो स्थित है, इसको बोलते हैं आयोनियन सागर, आयोनियन सागर। ये मैचिंग मैचिंग में काम आता है। नवा क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसने बिग बैंग थ्योरी दी? आसान सा प्रश्न है। बिग बैंग थ्योरी के बारे में किसने बताया था? जॉर्ज लेमेत्रे साहब ने। डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। इस थ्योरी में क्या बताया गया है? लेमेत्रे साहब कहते हैं कि पूरा ब्रह्मांड एक पॉइंट के रूप में स्थित था पहले, है ना, एक पॉइंट के रूप में स्थित था जिसका टेम्परेचर अनंत था, जिसकी डेंसिटी अनंत थी, यानी पूरे ब्रह्मांड का जो मैटर था वो एक पॉइंट में सिचुएटेड था। फिर इसी में एक्सप्लोजन करा देना है आपको, एक्सप्लोड करा देना है इसी को। दसवां प्रश्न देखिए, यहाँ पे देश और उनकी राजधानी से मिलाना है, तो आसान सा क्वेश्चन है। इसके बारे में हम लोगों ने सीखा था, अगर आपको याद आ रहा हो, जब हम लोगों ने आल्पस माउंटेन सीखा था। आल्पस माउंटेन मैंने किस तरह का बताया था आप लोगों को, छाते की तरह। इटली का मैप अभी आपने देखा, ठीक है, इटली का मैप देखा, इसी इटली के ऊपर आपको छाता बना देना है। ये जो छाता है ये पूरा आल्पस माउंटेन है। और क्वेश्चन पूछा जाता है ज्योग्राफी में मैपिंग से कि आल्पस माउंटेन किन किन कंट्रियों में विस्तारित है। तो एक कंट्री हम लोग छोटी सी यहाँ पे लीचेंस्टीन पढ़ते हैं, ध्यान आ रहा है। इसकी कैपिटल है बादूज। बमाको आसान है, बमाको हम लोग पढ़ते रहते हैं, ये माली की कैपिटल है। लिथुआनिया, लिथुआनिया कहाँ पे है, इसकी लोकेशन देख रहे हैं, बीनियस, और अल्बानिया तिराने। यहाँ पे ए का टू है ना, तो टू मिला दीजिए, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ग्यारहवां देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पेरिस ओलंपिक 2024 का आधिकारिक नारा है? ऑफिशियल स्लोगन पूछा है। पीडीएफ में, करंट पीडीएफ में कवर किया है अच्छे से। गेम्स वाइड ओपन, ध्यान आ रहा है, games wide open, C option यहाँ पे राइट है। चलिए बारहवां देखिए, बारहवां प्रश्न, टाइगर रिजर्व पूछा है और जिला से यहाँ पे मैच कराना है। ये क्वेश्चन क्यों पूछा गया, ध्यान आ रहा है, इसके वजह से पूछा गया, रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य के वजह से, क्योंकि यही सबसे रिसेंट में न्यूज में था और यही तिरपनवा टाइगर रिजर्व भी है भारत का, सबसे लेटेस्ट जो है। अगर पूछा जाए कि भारत में कितने टाइगर रिजर्व हैं तो क्या लगाना है, टोटल है तिरपन, और तिरपनवा कौन सा है, यही है जो ये ऑप्शन में लिखा है, रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य। इसको कहाँ पढ़ा था हम लोगों ने, उत्तर प्रदेश में पढ़ा था, चित्रकूट में पढ़ा था। एक का थ्री लगाइए, एक का थ्री, दो ऑप्शन मिल गए। रानीपुर से पहले न्यूज में रहने वाला जो रिजर्व था टाइगर रिजर्व, वो अमनगढ़ था। अमनगढ़ हिस्सा है ये दुधवा टाइगर रिजर्व का ही, तो ये बिजनौर में है और दुधवा टाइगर रिजर्व लखीमपुर खीरी में है। पीलीभीत तो आंसर यहाँ पे इजी लिखा ही हुआ है, पीलीभीत लिखा हुआ है, कर लेंगे अब, ये ऑप्शन हो जाएगा यहाँ।
थर्टीन देखिए, थर्टीन ने पूछा है माउंटेनियस एरिया यानी पर्वतीय क्षेत्रों के संदर्भ में बताना है। पहली बात लिखी है, हिमालय पर्वतमाला उष्णकटिबंधीय से लेकर टुंड्रा तक वनस्पतियों का अनुक्रमण दिखाती है। इसका मतलब समझ रहे हैं आप, माउंटेनियस एरिया में क्या होता है, आप माउंटेन की तलहटी पे देखेंगे तो यहाँ पे अलग तरीके के प्लांट आपको दिखेंगे, वनस्पति अलग तरीके की रहेंगी। आप यहाँ पे ऊंचाई पे जाएंगे तो प्लांट की कैटेगरी बदल जाएगी। और ये सब कुछ रेगुलेट कैसे हो रहा है, टेम्परेचर से। आप लोगों को पता है अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो या फिर टेम्परेचर बहुत कम हो, ये दोनों ही कंडीशन में प्लांट ग्रो नहीं करता है। जैसे अगर ट्रॉपिकल जोन की बात करें, ये साढ़े तेईस नॉर्थ है, ये साढ़े तेईस साउथ है, यानी कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का जो जोन है, इसमें आप प्लांट देखेंगे तो यहाँ पे प्लांट बिल्कुल अलग तरीके के रहेंगे। यहाँ पे बड़े-बड़े तने मिलेंगे आपको, स्टेम मिलेंगे, बड़ी-बड़ी पत्तियों वाले पेड़ मिलेंगे। और जैसे ही आप ऊंचाई पे जाएंगे, हायर लैटिट्यूड पे जाएंगे, तो वहाँ पे फिर ये जो प्रकार होता है वनस्पति का वो बदल जाता है। जैसे ऊपरी क्षेत्र में ठंडे प्रदेशों में ये वनस्पति टुंड्रा, टुंड्रा टाइप की हो जाती है। तो यहाँ पे बेसिक चीज़ बस इतनी है कि टेम्परेचर काफ़ी हद तक वनस्पति के प्रकार को रेगुलेट करता है। तो यहाँ पे पहली बात बिल्कुल सही लिखी है, हिमालय पर्वतमाला उष्णकटिबंधीय से लेकर टुंड्रा तक वनस्पतियों का अनुक्रमण दिखाती है। ठीक है, तलहटी पे देखेंगे तो अलग प्रकार का रहेगा, ऊंचाई पे देखेंगे तो अलग तरीके का दिखेगा। दूसरी बात है, बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान में होने वाली कमी, कमी से नेचुरल जो वेजिटेशन है उसमें तदनुरूपी परिवर्तन होता है। यहाँ पे दोनों बातें सही हैं। फोर्टीन देखिए, भारत का मानक मध्याह्न समय यानी स्टैंडर्ड टाइम मेरिडियन ये पूछ रहे हैं, इसको I S T भी बोलते हैं, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। कितना होता है? हम लोग बयासी डिग्री और तीस मिनट पढ़ते हैं ना। ये क्या है? ये लॉन्गिट्यूड है। लॉन्गिट्यूड का मतलब ये देशांतर है। और अगर भारत की बात करें तो भारत के सारे देशांतर ईस्ट में लिखे जाते हैं। ये सारी चीज़ें आप लोग समझते हैं, बेसिक चीज़ें मैं यहाँ पे आपको रिकॉल करा दे रहा हूँ। जैसे आप यहाँ पे ग्लोब बनाइए, ये आपका जीरो डिग्री है, ये, ये आपका मेरिडियन है, प्राइम मेरिडियन, और ये इक्वेटर है। ठीक, भारत की स्थिति यहाँ कहीं पे है। ये वाला हेमिस्फीयर कौन सा है? ये हेमिस्फीयर ईस्ट है। ठीक है, इसको हम लोग दूसरे तरीके से भी देख सकते हैं। ये वाला हिस्सा क्या है? ये वाला हिस्सा नॉर्थ हेमिस्फीयर है। ठीक है, यानी आपने देखा जो इंडिया है वो लाई कहाँ कर रहा है? नॉर्थ हेमिस्फीयर में लाई कर रहा है और ईस्ट हेमिस्फीयर में लाई कर रहा है। इतनी बात क्लियर है। तो इसका मतलब ये भी हो जाता है कि भारत के जो भी लैटिट्यूड है यानी अक्षांश हैं वो नॉर्थ में लिखे जाएंगे और देशांतर जो हैं वो ईस्ट में लिखे जाएंगे। ये चीज़ समझ पा रहे हैं ना? ये चीज़, ये इंडिया है। ठीक है, लॉन्गिट्यूड कैसे रहते हैं? ये परपेंडिकुलर लाइन है, तो ईस्ट हेमिस्फीयर में है ना इंडिया, तो ईस्ट में लिखे जाएंगे सारे देशांतर। और अगर अक्षांश की बात करें यानी लैटिट्यूड की बात करें तो लैटिट्यूड हॉरिजॉन्टल लाइन होती है। तो यहाँ पे ये वाला जोन कौन सा है, ये हेमिस्फीयर कौन सा है, नॉर्थ हेमिस्फीयर है, और इंडिया की लोकेशन यहाँ पे है, तो सारे लैटिट्यूड जो है वो नॉर्थ डायरेक्शन में लिखे जाएंगे।
ये इतनी सी बात यहाँ पे है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि ये बयासी डिग्री तीस मिनट कहाँ से क्रॉस होती है। तो यहाँ पे हम लोग बेसिक फैक्ट तो ये पढ़ते हैं, इलाहाबाद के जो नैनी है, नैनी के पास से गुजरती है, ठीक है। और इसी में ये भी पढ़ते हैं कि आईएसटी पांच राज्यों से होकर गुजरती है। पहला तो ये उत्तर प्रदेश देख लिया, ठीक है, मध्य प्रदेश भी साथ में है, साथ में छत्तीसगढ़ भी है, साथ में आंध्र प्रदेश भी है, और आपको उड़ीसा भी याद रखना है। ये पांच राज्य ऐसे हैं जहाँ से आईएसटी गुजरती है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पूछा गया है किस राज्य से होकर गुजरता है, तो आपने छत्तीसगढ़ देखा, आपने बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बिहार से नहीं गुजरती, झारखंड से नहीं गुजरती, पश्चिम बंगाल से नहीं गुजरती, ठीक। चलिए फिफ्टीन देखिए, फिफ्टीन में पूछा है गन्ने के संदर्भ में बताइए, शुगर केन के बारे में बताइए। शुगर केन क्या है? ये ट्रॉपिकल क्रॉप भी है और सेमी ट्रॉपिकल भी है, यानी टेम्परेट भी है। उपोष्ण कटिबंधीय यानी टेम्परेट और उष्ण कटिबंधीय यानी ट्रॉपिकल। ये बात प्रूव कैसे करोगे आप? आप इंडिया से ही प्रूव कर सकते हो। गन्ना कहाँ कहाँ पे हो रहा है? गुजरात में हो रहा है, महाराष्ट्र में हो रहा है, ठीक है, कर्नाटक में भी हो रहा है। तो ये जोन कौन सा है? कर्क रेखा यहाँ से कहीं से पास होती ना, साढ़े तेईस नॉर्थ। और ये जोन कौन सा है? ये ट्रॉपिकल जोन है, यानी ये बात तो सही हो गई, उष्णकटिबंधीय क्रॉप है। ये टेम्परेट वाली बात कैसे प्रूव करोगे? इसके लिए आप उत्तर प्रदेश पे आ जाइए। उत्तर प्रदेश की जो लोकेशन है वो कहीं यहाँ पे है, और अगर लॉन्गिट्यूड वाइज देखें इसको तो ये कहाँ पे लाई कर रहा है? ये साढ़े तेईस से ऊपर लाई कर रहा है, यानी ये कैसा जोन है? ये टेम्परेट जोन है। तो आपने इंडिया में ही देख लिया कि शुगर केन जो क्रॉप है वो टेम्परेट जोन में भी हो जाती है और ट्रॉपिकल में भी हो जाती है। और इसके लिए जो टेम्परेचर चाहिए वो 21 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस चाहिए। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, यहाँ पे 35 डिग्री सेल्सियस से 45 डिग्री सेल्सियस, ये तो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है किसी भी फसल के लिए। तो दूसरी बात यहाँ पे गलत है, पहली बात सही है, तो केवल ये हो जाएगा, ठीक। चलिए सिक्सटीन देखिए, स्कूल शिक्षा रूपांतरण के लिए अरुणाचल प्रदेश के त्रिपक्षीय समझौते के संदर्भ में बताइए। ये जो स्कूल एजुकेशन ट्रांसफॉर्मेशन है, स्कूल एजुकेशन ट्रांसफॉर्मेशन के लिए ये जो एग्रीमेंट हुआ है अरुणाचल प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा, ये किस किस के साथ हुआ है? नीति आयोग के साथ और reach to teach foundation, reach to teach foundation. तो ये त्रिपक्षीय समझौता हो गया, एक पक्ष अरुणाचल प्रदेश हो गया, दूसरा पक्ष नीति आयोग हो गया और तीसरा पक्ष रीच टू टीच फाउंडेशन हो गया, ठीक है ये बात। और ये जो एग्रीमेंट हुआ है ये तीन साल के लिए हुआ है, 2022 से 2025 तक। यहाँ पे दोनों बातें सही लिखी हुई हैं। सेवनटीन में पूछा है, वाराणसी की तर्ज पर उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस स्थान पर क्रूज सेवाएं, क्रूज सेवाएं, नेशनल वाटरवेज जलमार्ग सेवाएं आपको मिलेंगी। वाराणसी में तो स्टार्ट हो ही गया था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वाराणसी में बहुत पहले हो गया था, शायद एक दो साल हो गया इसको, हम लोगों ने पिछले साल पढ़ा था इसको करंट अफेयर्स में। वाराणसी की तर्ज पर अब प्रयागराज में भी क्रूज सेवाएं शुरू होंगी। सी ऑप्शन यहाँ पे सही है। और प्रयागराज यानी समझ रहे हो नेशनल वाटरवे नंबर वन, ये किस नदी पे बना है? बना का मतलब है, बना क्या है? गंगा नदी ही है, यही वाटरवे है, है ना, यही वाटरवे है, इसी में जहाज़ चलाना है बस।
ये थोड़ा बताइए, नेशनल वाटरवे नंबर वन जो है वो कहाँ से कहाँ तक है? प्रयागराज से हल्दिया, है ना, हल्दिया। चलिए एटीन देखिए, आसान सा क्वेश्चन है। ये कैपिटल्स हैं, राजधानियाँ हैं। पाकिस्तान की कैपिटल लाहौर तो नहीं है, इस्लामाबाद है, है ना, इस्लामाबाद। जर्मनी बर्लिन सही है, यूक्रेन कीव सही है, सर्बिया बेलग्रेड सही है। यहाँ पे गलत पूछा था तो गलत ये हो जाएगा। चलिए नाइनटीन देखिए, यहाँ पे एस्ट्रॉइड के बारे में पूछा है। एस्ट्रॉइड हम लोग पढ़ते हैं, मार्स पढ़ते हैं और एक ग्रह पढ़ते हैं जुपिटर। यहाँ पे मैं सीक्वेंस ही बना दे रहा हूँ। ये सन है, इसके बाद मरकरी, फिर वीनस, फिर अर्थ, इसके बाद मंगल यानी मार्स, इसके बाद फिर जुपिटर। ये चीज़ होती है। और हम लोग जो एस्ट्रॉइड बेल्ट पढ़ते हैं वो मंगल ग्रह, मंगल ग्रह और बृहस्पति के बीच में पढ़ते हैं। यानी ये जो बेल्ट है, इस बेल्ट में ये जो पत्थर घूम रहे हैं, ये बड़े-बड़े साइज के पत्थर जो घूम रहे हैं, यही एस्ट्रॉइड बेल्ट है। तो यहाँ पे यही क्वेश्चन पूछा ही जाता है कि किस किस ग्रह के बीच ये एस्ट्रॉइड बेल्ट एक्टिव रहती है। तो मंगल और बृहस्पति आपको ध्यान रखना है। जुपिटर के बाद कौन सा ग्रह है? सैटर्न है, फिर यूरेनस है, है ना, यूरेनस, फिर नेपच्यून है। यही हमारा सोलर सिस्टम है। और यहाँ पे कौन सी बेल्ट है? यहाँ पे एक बेल्ट और है, जैसे आपने यहाँ पे पढ़ा एस्ट्रॉइड बेल्ट, उसी तरह यहाँ पे कौन सी बेल्ट है? यहाँ पे आपको कूपर बेल्ट मिलती है, है ना, पढ़े हो ना कूपर बेल्ट। चलिए अब यहाँ पे प्रश्न पढ़िए। पहली बात लिखी है, पृथ्वी और शनि की कक्षाओं के चारों ओर परिक्रमा करने वाले चट्टान के छोटे-छोटे टुकड़े। ये जो छोटे-छोटे टुकड़े लिखे हैं ये वास्तव में इतने साइज के हैं, तो ये कहीं से छोटे-छोटे तो नहीं लग रहे, लेकिन भूगोल की भाषा में एक हज़ार साल भी बहुत छोटा समय होता है और इतने साइज़ के जो पत्थर हैं वो भी छोटे होते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पे गलत लिखी है, पृथ्वी और शनि के बीच में एस्ट्रॉइड बेल्ट नहीं है, मार्स और जुपिटर के बीच में। पहला गलत हो गया। एस्ट्रॉइड का आकार एक हज़ार किलोमीटर के व्यास तक भिन्न भिन्न होता है, ठीक है, साइज डिफरेंट हो सकते हैं। सूर्य की ओर आने वाले क्षुद्र ग्रह जो है में पूंछ की उत्पत्ति होती है। ये टेल पढ़ते हो ना, लेकिन ये टेल हम लोग एस्ट्रॉइड में नहीं पढ़ते हैं, क्षुद्र ग्रह में नहीं पढ़ते हैं, ये मेटेरॉइड में पढ़ते हैं, है ना। मेटेरॉइड, मेटेरॉइड यानी धूमकेतु, धूमकेतु में ये पूंछ बनती है, क्षुद्र ग्रह में नहीं बनती है। तो तीसरा गलत है। चौथा है ट्रोजन। ट्रोजन तो अक्सर न्यूज़ में रहता है। ट्रोजन क्या है? ये एस्ट्रॉइड है, एस्ट्रॉइड है। और ये कहाँ पे उड़ते रहते हैं? उड़ते रहते हैं मतलब ये चक्कर लगाते रहते हैं कक्षा में। किसकी कक्षा में? जुपिटर की, बृहस्पति ग्रह की। तो ये है तो एस्ट्रॉइड ही ना, तो वही बात लिखी है चौथे में, ट्रोजन एक प्रकार का क्षुद्र ग्रह है। चौथी बात सही है। यहाँ पे सही क्या क्या है? दूसरा पॉइंट और चौथा पॉइंट, बी ऑप्शन यहाँ पे सही है। क्लियर है? चलिए ट्वेंटी देखिए, निम्नलिखित में से किसमें एल्बिडो सर्वाधिक है? एल्बिडो समझते हैं ना, ये तो बेसिक सी चीज़ है। एल्बिडो मतलब लाइट को रिफ्लेक्शन करने की कैपेसिटी को बोला जाता है एल्बिडो। जैसे अगर हम अर्थ सरफेस की बात करें तो अर्थ सरफेस का एल्बिडो अलग है, अगर हम बर्फ़ की बात करें तो बर्फ़ का एल्बिडो अलग है, और अगर आइस सीट की बात करें तो इसका अलग एल्बिडो हो जाएगा, बादल की बात करें तो इसका अलग एल्बिडो हो जाएगा, पत्थर का अलग एल्बिडो होता है। यानी हर एक पदार्थ का, हर एक मैटर का एल्बिडो अलग अलग होता है, जिसमें से आइस जो है, बर्फ़ जो है, इसका एल्बिडो सबसे ज़्यादा होता है, इसका एल्बिडो सबसे ज़्यादा होता है। जैसे यहाँ पे पहला ऑप्शन हिमांक मंडल लिखा है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं क्रायोस्फीयर। क्रायोस्फीयर मतलब पृथ्वी की सतह पर, यानी पृथ्वी पर जो भी जल है, लेकिन जल सॉलिड फॉर्म में अगर है तो वो हिमांक मंडल है। और जल सॉलिड फॉर्म में कब रहेगा? जब वो बर्फ़ के फॉर्म में रहेगा, या फिर आइस सीट के फॉर्म में रहेगा, या फिर ग्लेशियर के फॉर्म में रहेगा, बर्फ़ के टुकड़े के फॉर्म में रहेगा, है ना, ये सारी चीज़ें। तो ये जो स्फीयर है इसका एल्बिडो सर्वाधिक होता है, ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। चलिए ट्वेंटी वन देखिए, भारत सरकार ने आपराधिक प्रक्रिया पहचान अधिनियम 2022 को अधिनियमित किया जो कब प्रभावी हुआ? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, इसको एग्जैक्टली याद रखना पड़ेगा। जस्ट फैक्ट है, चार अगस्त 2022 को, चार अगस्त 2022 को। इसमें गवर्नमेंट को हेल्प क्या मिलेगी? इसमें जो अपराधी होते हैं, अपराधी का फिंगर इंप्रेशन ले सकते हैं, पाम पाम जो हथेली है उसका भी प्रिंट ले सकते हैं, फुट प्रिंट इंप्रेशन ले सकते हैं, आइरिस या फिर रेटिना का आपको स्कैनिंग की ज़रूरत पड़ रही है इन्वेस्टिगेशन के लिए, तो आप ये सारी चीज़ें अब कर सकते हैं। ये अब लीगल हो गया। अगर गवर्नमेंट का कोई डिपार्टमेंट आपकी आई रेटिना को स्कैन कर रहा है, आपको मतलब अपराधी, ठीक है, यहाँ पे अपराधी है, तो अपराधी उसको चैलेंज नहीं कर सकता है, ऑब्जेक्ट नहीं कर सकता है, ठीक। चलिए ट्वेंटी टू देखिए, कमरिया घाट पुल के संदर्भ में बताइए। कमरिया घाट ये पुल बना कहाँ है, किस नदी पर बना है? पहली बात यहाँ पर रखना है गोरखपुर, याद आपको, ठीक है, गोरखपुर में बना है। और किस नदी पर? नदी का नाम है घाघरा, ठीक है, घाघरा, ना कि राप्ती नदी। पहली बात गलत हो गई। उत्तर प्रदेश का क्वेश्चन है इसलिए इम्पोर्टेंट है। दूसरी बात है, पुल जो है, ब्रिज जो है, गोरखपुर और प्रयागराज के बीच 80 किलोमीटर की दूरी को कम कर देगा। ये बात ठीक है, सही बताना था, तो केवल दो हो जाएगा। कमरिया घाट पुल गोरखपुर और नदी घाघरा। ट्वेंटी थ्री देखिए, आसान सा क्वेश्चन है, इक्वेटर की लगभग कुल लंबाई कितनी है? इक्वेटर, ये इक्वेटर है, ठीक है, ये इक्वेटर है, ये यानी सर्किल है, ठीक है, ये पूरा सर्किल होता है, ठीक है, वो एक तरफ का दिखता है इसलिए हम लोग उसको लाइन बोलते हैं। ये सबसे बड़ा अक्षांश है, यानी सबसे बड़ा लैटिट्यूड है। अगर पूछा जाए कि ग्लोब पर सबसे बड़ा अक्षांश कौन सा है तो भूमध्य रेखा ही बोलते हो। इसके अलावा, भूमध्य रेखा के अलावा और कोई भी अक्षांश नहीं है जो इसके बराबर हो।
क्योंकि आप जैसे ही पोल की तरफ बढ़ोगे तो अक्षांशों की जो लंबाई है वो घटती जाती है। लेकिन ऐसा देशांतर में नहीं होता है, क्योंकि देशांतर पोल से पोल चलते हैं, तो हर एक देशांतर समान लंबाई के होते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। यानी ये जो देशांतर वाले गोले हैं ये सभी गोले बराबर होते हैं ग्लोब पर, और ये जो लैटिट्यूड है, अक्षांश जो है, ये इनमें सबसे बड़ा जो है वो भूमध्य रेखा का सर्किल है, बाकी सभी छोटे हो जाते हैं आप जैसे ही पोल की तरफ जाते हो तो। और जैसे ही आप बिल्कुल पॉइंट पे पहुंच जाते हो, साउथ पोल पे या फिर नॉर्थ पोल पे, तो यही सर्किल एक पॉइंट के रूप में चेंज हो जाता। तो ये तो जस्ट फैक्ट है, याद रख लेना, चालीस हज़ार किलोमीटर भूमध्य रेखा की लंबाई है। ठीक, ट्वेंटी फोर भी आसान सा ही क्वेश्चन है। यहाँ पे एक्सट्रीम पॉइंट्स पूछे हैं, सबसे नॉर्थ में कौन है, सबसे वेस्ट में कौन है। आ, ये जो इंदिरा इंदिरा पॉइंट लिखा है इसको कहाँ पढ़ते हो? सबसे साउथ में पढ़ते हो। इंदिरा कॉल कहाँ पढ़ते हो? इसको सबसे नॉर्थ में पढ़ते हो। और सबसे पश्चिम गुजरात का एक रीजन है जिसे गुहार मोती बोलते हैं, तो सबसे बेस्ट हो गया, वेस्टर्न मोस्ट हो गया। और ईस्टर्न मोस्ट हो गया किबूथू, अरुणाचल प्रदेश। ठीक, तो यहाँ पे सबसे उत्तरी क्या था? इंदिरा कॉल, यानी चार, एक का चार, एक ही ऑप्शन में है। ट्वेंटी फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा चीनी उत्पादक देश है? चीनी का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कौन सा देश करता है? भारत करता है, चाइना नहीं करता है। चाइना से कंफ्यूज नहीं होना है, वैसे ये डेटा चेंज होते रहते हैं। तो अभी जो वर्तमान स्थिति है उसमें तो भारत ही पहले पे है। ट्वेंटी सिक्स है, हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य ने पंचामृत योजना शुरू की है? इस योजना के तहत फसल जो मेथड्स होते हैं, क्रॉप मेथड्स जो होते हैं, फसल विधियों को यहाँ पे बढ़ावा देना है, ताकि ताकि जो किसानों की आय दोगुना करने का टारगेट है इसको भी प्रमोशन मिले, ये भी प्रमोट हो। यहाँ पे ये जो शब्द लिखा है फसल विधियों को बढ़ावा देना, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि हमें कुछ ऐसा करना है, किसानों को ऐसा करना है ताकि उनकी जो कॉस्ट है, जो उनकी लागत है, वो कम से कम हो सके। यानी कॉस्ट इफेक्टिव टेक्निक्स जो होती हैं, यही सारी टेक्निक्स हमें किसानों को दे देना है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे पंचामृत योजना में रहेंगी। और ये किस राज्य ने शुरू की है? उत्तर प्रदेश ने, इसलिए सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक, उत्तर प्रदेश स्टेट ने पंचामृत योजना शुरू की है। ट्वेंटी सेवन देखिए, डेनमार्क कॉरपोरेशन, डेनमार्क कॉरपोरेशन की मदद से उत्तर प्रदेश के किस जिले में जल परीक्षण प्रयोगशाला स्थापित की जाएगी? वाटर टेस्टिंग लैब डेनमार्क की सहायता से। यहाँ पे डेनमार्क उल्टा भी पूछा जा सकता है ना, तो अभी उल्टा बाद में देखना, पहले सीधा देख लो। ये जो वाटर टेस्टिंग लैब बनाई जा रही है ये वाराणसी में बनाई जाएगी। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, ये भी उत्तर प्रदेश से बिलोंग कर रहा है क्वेश्चन, तो इसको भी मार्क करके चलना। ट्वेंटी एट देखिए, यहाँ पे शहर और नदी मिलाइए।
टेम्स रिवर जो है, थेम्स इसको पढ़ते हैं, लंदन हो जाएगा। राइन रिवर कहाँ से फ्लो करती है? ये बान से, ठीक है। और न्यूयॉर्क हडसन पढ़ते हो। रावी तो आसान है, लाहौर हो जाएगा, इसमें कुछ था ही नहीं। चलिए ट्वेंटी नाइन देखिए, ट्वेंटी नाइन में है प्रधान मध्याह्न रेखा यानी prime meridian passes through which of the following two countries. Prime meridian यानी ये जीरो डिग्री पूछ रहे हैं, चूँकि ये वर्टिकल लाइन है तो ये क्या हुआ, ये लॉन्गिट्यूड हुआ, ये लॉन्गिट्यूड हुआ, देशांतर हुआ। देशांतर के बारे में एक खास बात क्या है कि सारे देशांतर जो हैं वो सभी सेम लेंथ के हैं, क्योंकि ये पोल से पोल रन करते हैं ना। अब यहाँ पे आप जीरो डिग्री ये जो प्राइम मेरिडियन है देख रहे हो यहाँ से है, और यहाँ पे एक ऑप्शन ब्राज़ील लिखा है, तो ब्राज़ील तो यार इधर है, साउथ, साउथ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है उसका हिस्सा है। तो आप यहाँ पे दो को तो इजीली रिजेक्ट कर दोगे। तो आप यहाँ पे अफ्रीका का मैप देख रहे हैं, ये यूके की स्थिति है, नीचे यहाँ पे फ्रांस मिल जाएगा, यहीं से आप क्रॉस करा दीजिए। एक ऑप्शन आपको यहाँ पे साउथ अफ्रीका दिख रहा है, साउथ अफ्रीका तो ये है ना, तो इसको भी रिजेक्ट कर दीजिए चौथे पॉइंट को, तो ये भी गया, एक ही ऑप्शन बच रहा वन और थ्री। तो ये क्वेश्चन तो कॉमन सेंस से भी हो जाता। तीसरा सॉरी तीसवां क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन भूपर्पटी यानी अर्थ क्रस्ट के बारे में, अर्थ क्रस्ट में पदार्थों के द्रव्यमान के वितरण से संबंधित जानकारी प्रदान करता है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रदान करता है ये बताना है। अर्थ क्रस्ट में जो भी मटेरियल है, जो भी मैटर है, ये कैसे आप डिफाइन करते हैं? डेंसिटी से डिफाइन करते हो, है ना, डेंसिटी। ये अर्थ क्रस्ट हो गई ऊपर वाली लेयर, फिर एस्थेनोस्फीयर आ जाता है, फिर मेंटल आ जाता है ना, फिर बीचों बीच में यहाँ पे कोर आ जाता है। तो कोर का आप देखते होगे यहाँ पे कोर में है क्या, मैटर कौन सा है, निकल है, फेरस है, तो ये सबसे भारी धातु है, है ना, डेंसिटी बहुत ज़्यादा है। और अगर आप क्रस्ट की बात करें तो आपको यहाँ पे सियाल मिलता है, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम, और इनकी डेंसिटी कम होती है। तो कैसे आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहे हैं चीज़ों को, डेंसिटी से, ग्रेविटी एनोमली जो है, गुरुत्व असंगति जो है, तो ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। थर्टी वन देखिए, निम्नलिखित में से किस जिले में माटी कला मेला आयोजित किया गया था? माटी कला मेला उत्तर प्रदेश का जो भी करंट अफेयर्स है उसको बिल्कुल रट लेना है आपको, क्योंकि कौन सा करंट अफेयर्स आ जाए उत्तर प्रदेश से पता थोड़ी ना है, तो सारा यहाँ पे मार्क करके चलना है। माटी कला मेला का आयोजन उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किया गया, पहली चीज़, और कहाँ पे किया गया? लखनऊ में किया गया। इकतीस का यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब चूंकि यहाँ पे माटी लिखा है, माटी मतलब सॉइल, तो सॉइल से क्या बनते हैं? सॉइल से बर्तन बनाओगे, उनकी जो स्किल है, उनकी जो कला है, इसी को बढ़ावा देना है, इनके जो कारीगर होते हैं उनका फाइनेंशियल स्टेटस सुधार करना है, यही सारी चीज़ें रहेंगी। ये सारी चीज़ें रहेंगी तभी तो वोकल फॉर लोकल ये जो नारा है सक्सेस हो पाएगा ना।
थर्टी टू देखिए, आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत बड़े चलो बड़े चलो आंदोलन आयोजित कब किया गया था? इस आंदोलन को शुरू किया गया था पाँच अगस्त से बारह अगस्त 2022 तक, यानी टोटल कितने दिन चला? ये आठ दिनों तक चला। ये ऑप्शन सही है। यहाँ पे मेन पर्पज क्या था इस आंदोलन का, इस मूवमेंट का? यूथ को, युवाओं को साथ जोड़ना और उनमें देशभक्ति की भावना पैदा करना। यहाँ पे अगर स्टेटमेंट में क्वेश्चन पूछेगा तो आपको ये बात ज़रूर ध्यान रखनी है कि इस आंदोलन को ऑर्गेनाइज किसके द्वारा किया गया, तो आपको याद रखना है संस्कृति मंत्रालय के द्वारा, ठीक है, संस्कृति मंत्रालय। ये फैक्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट कीजिए, निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत में पहली जूट मिल स्थापित की गई थी? क्या पढ़ते हो? रिसरा पढ़ते हो ना, रिसरा। ये कहाँ पे है? ये वेस्ट बंगाल में है। डी ऑप्शन सही है। ये बात है 1855 की, यानी 1857 की जो क्रांति थी उससे दो साल पहले। जस्ट फैक्ट था। थर्टी फोर देखिए, थर्टी फोर है तो और आसान है, यहाँ पे जो गलत है वो बताना है। भारत और पाकिस्तान की जो इंटरनेशनल बाउंड्री है उसका नाम क्या है? रेड क्लिफ है, ठीक है। भारत और चाइना के बीच की जो इंटरनेशनल बाउंड्री है उसे मैकमोहन बोलते हैं, ये भी ठीक है। भारत और अफगानिस्तान की जो बाउंड्री लाइन है, इंटरनेशनल बाउंड्री लाइन है, वो एल ए सी नहीं है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल नहीं है। क्या पढ़ते हो? डूरंड पढ़ते हो ना, डूरंड रेखा। तो यहाँ पे सी गलत हो जाएगा। भारत और श्रीलंका पाक जल डमरू द्वारा अलग होते हैं दोनों, ठीक है, गलत बताना था, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ देखिए थर्टी फाइव, बताइए येलो रेवोल्यूशन किससे संबंधित है? यहाँ पे ऑयल सीड करेक्ट आंसर हो जाएगा, तिलहन। तिलहन फसलों का मतलब है जिनसे तेल निकलता है, ऐसी फसलें जिनसे ऑयल निकलता है। मूंगफली हुआ, सरसों हुआ, तिल हुआ, सूरजमुखी हुआ, अलसी, सोयाबीन वगैरह, ये सारी तिलहन फसलों के अंतर्गत आती हैं। सैम पित्रोदा जो हैं इनको जनक माना जाता है येलो रेवोल्यूशन का, ठीक। कीजिए फिर, इतना कीजिए, करते हैं फिर आगे।